देखो, ये टॉपिक जो हम पढ़ा रहे हैं, ये टॉपिक का नाम है refraction at the convex spherical surface और ये स्फेरिकल सरफेस है जो कि ये कॉन्वेक्स है और इसमें हम कोई एक ऑब्जेक्ट रखेंगे रेयरर मीडियम है। हालाँकि ये जो टॉपिक है वो दो केस में हम लोग स्टडी करेंगे। एक ऑब्जेक्ट जो होगा वो रेयरर मीडियम में रखा जाएगा, एक एक और ऑब्जेक्ट जो होगा वो डेंसर मीडियम में रख के हम देखेंगे। इसमें हालाँकि क्या करना है हमें कि एक ऑब्जेक्ट रखेंगे, इससे इमेज बनेगा, इसी का कोई एक रिलेशन हमें डिराइव करना है। तो इसमें हो क्या रहा है, एक ऑब्जेक्ट है तो ये है ऑब्जेक्ट, ये रेज ऑफ लाइट जाएगा, ये नॉर्मल है, ये 90 डिग्री यहाँ नॉर्मल है, इससे लाइट क्या होगा कि ये बेंड करेगा और बेंड करके वो एक इमेज बनाएगा जिसको हम आई से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अब यहाँ पे नॉर्मल से ये लाइट हम ये नॉर्मल से एक लाइट जो है ड्रॉ कर रहे हैं जिसको हम सेंटर ऑफ कर्वेचर रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और ये पोल से जो है वो रेडियस ऑफ कर्वेचर है, ये u है और ये v है। तो u क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, तो ये u जो है वो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस रिप्रेजेंट कर रहा है, और v क्या है तो इमेज रिप्रेजेंट कर रहा है, इमेज डिस्टेंस रिप्रेजेंट कर रहा है, और ये है रेडियस ऑफ कर्वेचर। अब ऑब्जेक्ट के द्वारा जो रेज ऑफ लाइट जा रहा है वो अल्फा एंगल है, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर है तो गामा है, और ये हमारा बीटा एंगल है। ये इंसिडेंस एंगल है, ठीक है, और ये रिफ्रैक्टेड एंगल है। इसमें अल्फा बीटा और गामा जो है वो क्या कर रहा है इंसिडेंट, ये सब तो मैं इंट्रोड्यूस इंट्रो करवा ही दिया हूँ, बट ये लिखा हुआ है तो समझ लेना, लिखा हुआ है तो वीडियो को पॉज करके देख लेना एक बार। अब इसमें एक ट्रायंगल हमें लेना है ए ओ सी, देखिए ए ओ और सी है ये ट्रायंगल, तो ए, ए ओ और सी ए ट्रायंगल है। अब ए ओ सी ट्रायंगल है तो इसमें हम एक रिलेशन बना रहे हैं, angle I that means incidence angle जो है वो अल्फा प्लस गामा के इक्वल है, alpha plus gamma. Alpha plus gamma मैंने इक्वल क्यों लिखा है इसके प्लस में, क्योंकि ये देखो दो इंटे एक ट्रायंगल मान लो, एक ये ट्रायंगल है, ठीक है, और ये बाहर एक एक्सटीरियर एंगल है। तो हमें पता है कि एक कोई ट्रायंगल जो होता है दैट मीन्स यहाँ पे मैं ड्रॉ कर लेता हूँ, ऐसे एक ट्रायंगल है और दो एंगल जो इंटीरियर होता है उसके दो इंटीरियर एंगल का सम एक्सटीरियर एंगल के बराबर होता है। यहाँ भी देखो ये दो इंटीरियर एंगल है और ये दो इंटीरियर एंगल का सम एक्सटीरियर एंगल के बराबर होगा ये ट्रायंगल में। तो ये दो ट्रायंगल है, ये एक ट्रायंगल है जिसमें ये एक रिलेशन मैंने बनाया, क्योंकि अल्फा और गामा जो है वेरी वेरी स्मॉल एंगल है और वेरी वेरी स्मॉल एंगल के लिए tan theta is equal to theta होता है। ये कब होता है, जब जब वेरी वेरी एंगल वजह से बहुत स्मॉल एंगल होता है। स्मॉल एंगल के लिए हम यहाँ पे स्मॉल वैल्यू भी लिख देते हैं, तो इसलिए हम यहाँ पे इसको हम tan alpha plus tan gamma से रिप्रेजेंट करेंगे, I is equal to tan alpha plus tan gamma. ठीक उसी प्रकार ए आई सी में चलेंगे। ए आई सी हमारा क्या है, तो ये है ए और ये है आई और ये है सी। तो ए आई सी में देखें तो ये ए आई सी ये ट्रायंगल है, जिसमें देखें तो ये क्या होगा, दो इंटीरियर एंगल है, दो इंटीरियर एंगल का सम क्या होगा, एक्सटीरियर एंगल के बराबर होगा। तो हम इसको लिख सकते हैं gamma is equal to रिफ्रैक्टिव ये आर प्लस बीटा तो बीटा आर प्लस बीटा जो है तो आर को मैं इधर कर दूँ तो ये क्या होगा? गामा माइनस बीटा हो जाएगा। और दोनों दोनों जो है वो वेरी वेरी स्मॉल एंगल है तो दोनों को मैं क्या लिख सकता हूँ? टेन से रिप्रेजेंट कर दूँ तो R is equal to tan gamma minus tan beta लिख दूँ। अब एक तो आई का रिलेशन निकल गया, एक आर का रिलेशन निकल गया। अब यहाँ पे टेन जो भी टर्म्स दिखाई दे रहे हैं, उसको साइड के फॉर्म में लिखो। जैसे साइड के फॉर्म में कैसे लिखेंगे तो यहाँ देख लो जरा। जैसे ए एन ओ ट्रिएंगल देख रहे हैं। A N O A N O कहाँ है हमारा? तो ये है ए एन और ओ अब इसमें अल्फ़ा है। तो इसमें क्या होगा कि ए एन ओ जो है, उसको एक 90 डिग्री ऐसे लाइन परपेंडिकुलर मैंने ड्रॉ करके रखा है। तो इसमें एक ट्रायंगल जो दिख रहा है तो इसमें क्या लिख सकते हैं? Tan alpha is equal to perpendicular upon base तो A N upon O O N हो जाएगा। और ठीक उसी प्रकार एक A C N A C N triangle में क्या होगा? एक गामा तो इसमें भी टेन का ये रूल लगाएँगे तो क्या होगा? A N upon N C हो जाएगा। ठीक उसी प्रकार एक और ट्रायंगल यहाँ देख रहे हो, यहाँ ए आई और एन है A I N A I N में क्या होगा? Tan beta is equal to A N upon N I हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं तीन रिलेशन लिया हूँ ए एन ओ में tan alpha is equal to A N upon N O A N I में tan beta is equal to N upon N I और ए एन सी में क्या होगा? Tan gamma upon is equal to A N upon N C हो जाएगा। इसी को मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ यहाँ पे रिलेशन साइड से। तो देखो यहाँ पे I is equal to क्या हो जाएगा? A N upon N O plus A N upon N C हो जाएगा। आई के जगह पे मैंने लिखा है, ये आई है हमारा और टेन अल्फ़ा को मैं लिखा हूँ क्या? A N upon N O तो यहाँ देखो A N upon N O है और आई के जगह पे यहाँ पे क्या है हमारा? टेन गामा तो टेन गामा के जगह पे मैं क्या लिखा हूँ यहाँ पे देखो A N upon N C है तो यहाँ पे हो जाएगा A N upon N C हो जाएगा। ठीक उसी प्रकार आर के जगह पे मैं ये रिलेट कर दिया हूँ। अब एक बात बताओ, यहाँ पे मैं जो टर्म लिखा हूँ एन ओ और ओ पी एन सी और पी सी ये अप्रोक्स इक्वल है। मैं इसलिए इसको इसलिए लिखा हूँ क्योंकि देखो यहाँ पे थोड़ा टर्म्स को मैं डिफाइन किया हूँ कि जैसे यहाँ ओ एन है तो ओ एन को अप्रोक्स ओ पी के लगभग लिख सकता हूँ मैं, क्योंकि ये डिस्टेंस जो है वो स्लाइटली बहुत बहुत गैप कम है। तो ओ एन को ओ पी लिखूँगा एन सी को पी सी लिखूँगा और एन आई को पी आई लिखूँगा। तो ये बात को थोड़ा ध्यान में रखना, जैसे एन ओ को ओ पी लिखूँगा एन सी को पी सी लिखूँगा एन आई को पी आई लिखूँगा। तो I is equal to A N upon O N O जो है वो ओ पी हो जाएगा एन सी को पी सी लिख दूँगा आर को ए एन अपॉन यहाँ पे एन सी है तो एन सी के जगह पी सी एन आई के जगह पी आई अब स्नेल लॉ क्या होता है? स्नेल लॉ is equal to होता है sine I upon sine R is equal to mu two upon mu one अब एक बात बताओ आई और आर जो है वेरी वेरी स्मॉल एंगल है तो sine theta is equal to theta हो जाएगा। मतलब कम एंगल के लिए वैल्यू भी सेम हो जाती है। तो यहाँ पे साइन आई और साइन are है तो उसके जगह साइन हटा दूँगा क्योंकि sine theta equal to theta हो जाती है। तो आई और आर जो होगा वो सेम हो जाएगा। That means ये हो जाएगा I upon R is equal to mu two upon mu one. Cross multiply करें तो mu one upon I, mu one into I sorry, और is equal to mu two into R. अब म्यू वन है, आई के जगह पे ये पूरा पैटर्न मैं रख दूँ, ये रखा गया, और म्यू टू जो है इसके जगह पे ये पूरा आर के जगह पे पूरा पैटर्न मैं ये रख दूँ तो ये भी पूरा ये टर्म हो गया। अब क्या होगा कि ए एन जो है वो दोनों में से कॉमन बाहर निकाल लूँ और ए एन जो है इन दोनों में से बाहर मैं कॉमन निकाल लूँ, ए एन को ए एन को कैंसिल कर दूँ तो ये होगा म्यू वन और ये one upon plus one upon P C और ये mu two one upon P C minus one upon P I. अब इसके बाद पी ओ को माइनस you से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, पी सी को प्लस are से और पी आई को प्लस v से। पी ओ को माइनस you से क्यों, इसके पीछे रीजन है, थोड़ा डायग्राम में है। पी ओ ये अगर डिस्टेंस रिप्रेजेंट करें, ये एक्स एक्सिस पॉजिटिव और एक्स एक्सिस नेगेटिव, तो ये माइनस में आएगा, ये प्लस में और ये प्लस में, साइन कन्वेंशन के अकॉर्डिंग। तो देखा जाए पी ओ को माइनस you हो गया, पी सी को प्लस are हो गया और पी आई को प्लस v हो गया। तो ये जितने टर्म्स है वो सबको हम ये इससे इंडिकेट कर रहे हैं। यहाँ देख लो ध्यान से, म्यू वन जो है वन अपॉन माइनस you हो गया, प्लस वन अपॉन are हो गया, mu two one upon R minus one upon V हो गया। अब इसको बारी बारी से मल्टीप्लाई करो, म्यू वन अपॉन ये माइनस और ये प्लस है, कुछ नहीं है तो प्लस रहता है, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो mu one upon U plus और mu one upon R, mu two upon R हो जाएगा यहाँ पे, और ये हो जाएगा म्यू टू अपॉन v. अब आर वाले टर्म्स को एक साथ और ये v और u को एक साथ कर लो, तो ये हो जाएगा म्यू टू अपॉन v इधर और mu two mu one upon U इधर और म्यू टू अपॉन are और म्यू वन अपॉन are, ये माइनस प्लस में है तो इधर आके माइनस में हो जाएगा। अब दोनों में से आर कॉमन ले लें, ये सॉरी एलसीएम ले लें, तो ये हो जाएगा mu two minus mu one और ये रिलेशन वही का वही रहेगा क्योंकि इसमें कोई कॉमन नहीं आएगा। तो ये क्या है, एक रिलेशन है हमारा, क्योंकि कोई ऑब्जेक्ट जो है वो कॉन्वेक्स ग्लास ये कॉन्वेक्स लेंस के बाहर अगर रहता है तो उससे हम क्या रिलेशन निकाल सकते हैं, ऑब्जेक्ट इमेज, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, फिर तुम्हारा radius of curvature, refractive index, उसका निकाल सकते हैं। तो ये एक रिफ्रैक्टिव रिफ्रैक्शन का फॉर्मूला है जिससे हम कोई भी टर्म्स निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये वीडियो अभी तक रहने देते हैं क्योंकि अगला जो वीडियो है वो refraction at the convex spherical surface, surface होगा, जब कोई भी ऑब्जेक्ट जो होगा वो डेंसर मीडियम से रहेंगे, तो वीडियो थोड़ा लॉन्ग हो जाएगा। ये भी एक डेरिवेशन है तो इसको मैं अगले वीडियो में बता दूंगा। Okay, bye.